बच्चो वेलकम 12th Class English Medium Physics के आपको आज निमरीकली स्टार्ट करते हैं आज एक तारीक है आज निमरीकल सुनू करेंगे आज निमरीकल समाग कर देंगे ठीक है ये चैप्टर का नाम है Electromagnetic Wave EMW Electromagnetic Wave Lesson 13 है आपका और ये एक तारीक है 1 सितंबर तो पहला कुश्चन देखांगे The Amplitude of Electromagnetic Field of a plane EMW is equal to E0 150 Newton per Coulomb and F50 Hertz find the value of Amplitude of Oxilating Magnetic Field B0 and Omega 0 of the wave अब हमें इसमें ये 2014 माया 2016 माया दो साल कुश्चन आया हुआ है ये इंपोर्टेंट कुश्चन है Given that ये दिया हुआ है E is equal to 150 Newton per Coulomb है और light की velocity हम जानते हैं 3 Newton दूद पार 8 होती है तो हम फॉर्मुला जानते हैं B0 is equal to E0 upon C E0 की value 150 upon 3 Newton per 8 इसको उपर ले जाने 3 से काटेंगे 15 Newton per minus 8 Tesla हो गई तो ये हमारी इसका magnetic field निकल गा magnitude of the magnetic field अब आपको angular frequency omega निकालनी है 2 pi f 2 pi f 2 pi pi equal to 3.14 into 50 314 radian per second 314 radian per second अब question चलते हैं next अकलाव question है इसमें देखेंगे the magnetic field in the plane EMW is given by EY is equal to 8 into the power minus 6 sin 2 into the power 14 T plus 300 pi X and T find the wave wave of equation length आपको निकालनी है given that BY is equal to this आपको ये equation given है इसके standard value है BY is equal to B naught sin omega T plus KX B naught की value ये omega की value ये और K की value ये तो हमने 2 pi upon lambda is equal to 300 pi 2 pi T upon ये हमारी होगी इससे हम lambda की value निकालेंगे 2 pi upon K 2 pi और K की value लग देंगे तो ये हमारी इससे काटेंगे तो हमारा आएगा कितना 150 150 को डिवाइड करेंगे तो 0.067 मीटर आ गया अब हमें मेट फिल्ड की मेटूड निकालना 8 इंटू 6 ये हमारा मेटूड का हो गया और फिर हमें इंटेस्टी निकाल लिए इंटेस्टी का फॉर्मूला क्या होता है E naught is equal to C into B naught C की वेलो को पता है B naught की वेलो पता दोनों मुटिप्लाई करो 2400 बोर्ट पर मीटा इस तरह का कोश्चन अगर पेपर माहेगा तो आप कर लोगे ना एक्जाम में मैं समझता हूँ इस तरह का कोश्चन अगर आता है प्रोपागेट एंड EV is equal to 100 cos 620 पर 8 T plus 4H वोल्ट पर अपने टर हो गया गिवन दाट इक के सनाम को ये गिवन है वोल्ट पर मीटर इक के सनाम इवाई अपने इस चेंटर वैलू लिग दी तो इसमें E naught की वैलू यह होगी ओमेगे वैलू यह होगी के की वैलू यह होगी हम वैलू यह फॉर्मुला डबलू अपन के डबलू की वैलू यह और के की वैलू यह फॉर्ट से डिवाइड करो 1.5 तॉन पर 8 मीटर पर सेकिल हो गया N फ्रिक्वेंसी गाली N अपन B C की वैलू यह और B की वैलू 1.5 पावर से पार काटेंगे पॉइंट ड़ाइगी जुरू बढ़ाएंगे दो बार जाएगा पन दूरी तू तो रिफ्रेंट टू इंडेस आगया हमारा टू ठीक है अब इसमें आपको हमबर्क में करना है तो इससे पहले में आपको जिसके में पॉइंट बताता हूँ जो इसके में पॉइंट है में पॉइंट आपके है पहला इसमें है आपको यह equation मैंने बता हैं जो महत्पूर्ण most important equation है close integral B not DL is equal to mu not I C plus I D close integral B dot D A is equal to 0 close integral E dot D A is equal to 0 close integral E dot D A is equal to Q upon D T is equal to E MF E dot upon B not is equal to B is equal to C और C की value हम जानते हैं 1 upon mu not C epsilon not meter per second होता है और E dot is equal to E not sine omega T minus k x होती है B is equal to B not fine omega T minus k x होती है और omega upon के velocity होती है V is equal to new lambda होती है new frequency होती है V upon lambda is equal to V upon lambda wave number K is equal to pi upon lambda होता है omega 2 pi n या 2 pi upon T होता है ये मैंने आपको इसके formula बता दिये हैं E के formula को याद करना है इन्हें तियार करना है सही से ठीक है अब इसके बाद आगे चलते हैं इसमें अब आपको home work देखना है home work में कितना है complete work करना है learn the Maxwell equation Maxwell equation को याद करना है या आपका आज का home work के से अच्छी तरह है आप तियार पर लेंगे ओके ओके